नमस्कार दोस्तों, एक और बारी फिर से आप सभी का Tamasha Bhawan चैनल पे स्वागत है। आज राग रिवीजन का ये फिफ्थ पार्ट है जो मैं लेके आई हूँ। I hope ये राग रिवीजन वाली सीरीज़ जो है आप सभी लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। अगर आपने मेरे बाकी पार्ट्स नहीं देखे हैं तो प्लीज़ जाके देखिए, क्योंकि वहाँ पे मैंने थ्योरी के साथ साथ प्रैक्टिकल नॉलेज देने की भी आप लोगों को कोशिश की है। जैसा कि पैटर्न रहा है म्यूज़िक से रिलेटेड अगर कोई भी एग्जामिनेशन है उसमें स्वर संगति देके वो राग के बारे में पूछ लेते हैं, तो इसीलिए रागों के बारे में पढ़ना और उनको याद करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसी वजह से मैंने ये जो सीरीज़ है वो शुरू की थी और आज Todi Thaat के रागों के बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, Todi Thaat के राग होते कैसे हैं। सबसे पहले तो हमें ये समझना ज़रूरी है कि Todi Thaat के अंदर क्या होता है। देखिए, Todi Thaat के अंदर ऋषभ, गंधार, धैवत ये कोमल होते हैं और मध्यम जो है वो तीव्र होता है। मतलब इसमें विकृत स्वर की संख्या कितनी है? चार है, जिसमें से तीन स्वर कोमल हैं और एक तीव्र है। अब देखिए, Todi Thaat के रागों में अक्सर ऐसा देखा गया है कि ज़्यादातर इन रागों का जो समय है वो दिन का ही होता है। ओके, तो जिन Todi Thaat के रागों के बारे में आज हम चर्चा करेंगे वो ये सिर्फ तीन राग हैं, पर ये तीनों ही राग बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि मुल्तानी से तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जा चुका है और तोड़ी से भी अक्सर क्वेश्चंस जो हैं वो देखने को मिलते हैं। तो देखिए तोड़ी, अब जैसे कि आप इधर देख ही सकते हैं कि ये सारे दिन के ही राग हैं, ठीक है। तो अब हम इनके बारे में एक एक करके डिस्कशन करना शुरू करेंगे। सबसे पहले जो राग है वो राग है तोड़ी, जिसको मियाँ की तोड़ी भी बोला जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि राग तोड़ी को मियाँ की तोड़ी क्यों बोला जाता है, क्योंकि देखिए राग तोड़ी को देखिए क्योंकि राग तोड़ी का आविष्कारक जिन्हें माना गया है वो थे तानसेन जी। और तानसेन जी जब कोई भी राग बनाते थे तो वो उसमें मियाँ जो है, जो राग होते थे उसमें, तो तानसेन जी अगर कोई भी राग बनाते थे तो उसमें मियाँ जो है वो ऐड कर देते थे, जिससे ये पता लग जाता था कि हाँ ये राग जो है वो तानसेन जी ने ही बनाया होगा। इसीलिए, इसीलिए राग तोड़ी को राग मियाँ की तोड़ी भी बोला जाता है, क्योंकि राग तोड़ी जो है वो तानसेन जी ने बनाया था। जैसे कि आपने मल्हार राग अगर सुना है तो मियाँ की मल्हार, देखिए वो भी तानसेन जी ने वो राग जो है बनाया था। तो वैसे कर मियाँ की सारंग भी आपने सुना होगा। तो ये सारे जहाँ पे भी मियाँ है, मतलब ये सारे राग किसने बनाए? तानसेन जी ने बनाए, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है।
तो देखिए राग तोड़ी के अंदर सबसे पहले जो स्वर है वो यही है कि इसमें रे गा धा कोमल है और मा तीव्र है, क्योंकि इसका जो थाट है वो क्या है, तोड़ी है। राग तोड़ी में वादी स्वर धैवत है और संवादी स्वर गंधार है। इसका मतलब ये है कि राग तोड़ी में ज़्यादा से ज़्यादा हमें धैवत और गंधार पे न्यास जो है वो देखने को मिलता है और ये स्वर जो है इस राग में एक महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। राग तोड़ी का समय है दिन का दूसरा प्रहर और इसकी जो जाति है वो है संपूर्ण। अब देखिए राग तोड़ी को दक्षिण भारतीय संगीत में इस नाम से जाना जाता है, शुभ पंतु वराली। इस नाम से जो है इस राग को दक्षिण भारतीय संगीत में जाना जाता है। ठीक है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन ऑलरेडी बन चुका है, इसलिए आप याद रखिए कि दक्षिण भारतीय संगीत में राग तोड़ी को क्या बोलते थे, तो ये बोलते थे। ठीक है, अब देखिए राग तोड़ी के अंदर कोई भी ऐसा स्वर नहीं है जो वर्जित है, जिसकी वजह से इसकी जाति संपूर्ण बताई गई है। अब देखिए आरोह अवरोह जब आप देखेंगे तो देखिए बहुत सीधा सीधा है। ठीक है, अब जैसे यहाँ लिखा है सारे गामा प म ध नीसा, पर कुछ लोग सारे गामा प ध नीसा भी लेते हैं, वो भी सही होगा। पर ये लिखा क्यों है, क्योंकि देखिए जो राग तोड़ी का चलन है वो इसी तरीके से गाया जाता है, जिसमें हम पा को लांग के म ध नीसा ऐसे जाते हैं। ठीक है, और अवरोह देखिए कुछ इस प्रकार है, जैसा कि आप देख ही सकते हैं। और पकड़ जो है देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है। और ये जो फ्रेज़ है रेगा रेसा, ये एक तोड़ी अंग है जो आपको बिल्कुल पता होना चाहिए। अगर ये ये फ्रेज़ मतलब कोमल रे, कोमल गंधार, कोमल रे दोबारा से और सा, अगर ये फ्रेज़ आपको कहीं सुनने को मिल रहा है किसी और राग में तो समझ जाइए कि उसमें तोड़ी अंग जो है उसका प्रयोग किया जा रहा है। अब मैं इस राग का जो मुख्य स्वर संगति है आपको वो गा के सुनाती हूँ।
सा रे गा रे गा रे सा मा दा पा मा दा म ग रे गा रे सा। सा नि दा प मा दा म ग रे गा रे सा।
तो जैसा कि आपने सुना, जब आपने सुना तो आपने ध्यान दिया होगा कि किस तरीके से ये फ्रेज जो है बार-बार इस राग में लिया गया है, ठीक है। और कहीं ना कहीं पा जो है, पंचम का जो प्रयोग है वो इस राग में अल्प है, ठीक है। देखिए विशेषताओं के अंदर भी हम ये चीज़ देखेंगे कि पंचम स्वर का जो प्रयोग है इस राग में अल्प है, मतलब कम होता है। और गंधार स्वर जो है वो अति कोमल है, क्योंकि गंधार जो है वो कोमल ऋषभ से होके जाता है, मतलब गंध कोमल गंधार जो है वो अति कोमल है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। जैसा कि मैंने आपको बताया, इसके आविष्कारक कौन थे? मियाँ तानसेन जी। राग तोड़ी एक आश्रय राग भी है, क्योंकि क्योंकि राग, इस राग के नाम का निर्माण जो है वो इसके थाट के ऊपर हुआ है। इसकी प्रकृति कैसी है? गंभीर और शांत है, जिसकी वजह से आप कभी भी राग तोड़ी में ठुमरियाँ बिल्कुल नहीं सुनेंगे। इस राग के अंदर ख्याल ही जो है वो ज़्यादातर सुनने को मिलते हैं और गाए जाते हैं। इस राग का संप्रकृतिक राग है राग गुजरी तोड़ी, ठीक है। और गंधार स्वर जो है वो अति कोमल है, मतलब ऋषभ से जो है कोमल गंधार जो है वो आता है। और इसमें पंचम स्वर का प्रयोग जो है वो देखिए अल्प है। जब मैंने आपको गा के बताया तो आपने देखा भी होगा कि किस तरीके से हम पा पे ज़्यादा रुकते नहीं हैं और बहुत कम उसका प्रयोग जो है वो करते हैं। पर देखिए पा का प्रयोग करना ज़रूरी भी है राग तोड़ी में। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर हम नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं वो राग गुजरी तोड़ी हो जाएगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको याद रखना है। अभी जब हम राग गुजरी तोड़ी के बारे में पढ़ेंगे तो आपको और क्लियर हो जाएगा। तो चलिए राग गुजरी तोड़ी के बारे में अब थोड़ा सा देख लेते हैं। अब देखिए सेम वही चीज़ इसमें रे गा धा कोमल है और मा तीव्र है। देखिए पंचम जो है इस राग के अंदर लगता ही नहीं है, मतलब पंचम जो है वो पूर्णतः वर्जित है। वादी स्वर इसका धैवत ही है और संवादी स्वर देखिए कुछ लोग ऋषभ भी मानते हैं और कुछ लोग गंधार भी मानते हैं। समय देखिए इसका दिन का दूसरा प्रहर है, जाति है षाडव क्योंकि पंचम इस राग में नहीं लगता है। अब इसका जो मुख्य स्वर संगति है वो मैं आपको गा के सुनाती हूँ।
ध नि सा रे ध गा रे गा रे सा। धा म धा म ग रे रे गा रे गा रे सा। ध नि सा रे रे गा। मा दा म
आपको क्लियर हुआ होगा कि राग गुजरी तोड़ी किस प्रकार का राग है और क्या उसमें मुख्य फ्रेज हैं या मुख्य स्वर संगतियाँ हैं।
रे गा सा।
तो अब आपको शायद समझ आया होगा कि क्यों मैंने आपको बोला था कि तोड़ी के अंदर पा का जो प्रयोग है वो हमें करना तो है, पर ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि अगर हम वैसा करेंगे तो वो कौन सा राग हो जाएगा, गुजरी तोड़ी, क्योंकि गुजरी तोड़ी के अंदर पंचम जो है वो लगता ही नहीं है। अब देखिए राग गुजरी तोड़ी की विशेषता जो है वो देख लेते हैं। देखिए राग गुजरी तोड़ी की विशेषता एक ये है कि जब भी हम राग गुजरी तोड़ी सुनते हैं तो ज़्यादातर क्या होता है कि इस राग का जो प्रारंभ है वो कोमल धैवत से हमें सुनने को मिलता है, जैसा कि मैंने आपको गा के भी बताया था। इसका समप्रकृतिक राग है मियाँ की तोड़ी। देखिए प्राचीन काल में राग गुजरी तोड़ी जो है वो भैरव थाट से उत्पन्न हुआ ऐसा माना जाता था, पर आज का जो गुजरी तोड़ी हम सुनते हैं वो ऐसा बिल्कुल नहीं है। दोनों में बहुत ही ज़्यादा अंतर है, क्योंकि आज का जो गुजरी तोड़ी है वो कौन से थाट से उत्पन्न होता है, Todi Thaat से उत्पन्न होता है। ओके, अब जो नेक्स्ट राग है वो राग है राग मुल्तानी। अब देखिए राग मुल्तानी के आरोह में क्या होता है, रे और धा लगता ही नहीं है, जिसके कारण इसकी जाति कैसी है, औडव संपूर्ण है। और ये हमेशा कैसे जाएगा, नी से जाएगा, मतलब नीसा गामा प, ऐसे करके ये राग जो है शुरू होता है। इसका वादी स्वर है पंचम, संवादी स्वर है षडज, मतलब आप पा पे बहुत ज़्यादा न्यास दिखाते हैं। समय है दिन का चतुर्थ प्रहर या फिर दिन का अंतिम प्रहर, इसी वजह से राग मुल्तानी जो है एक परमेल प्रवेशक राग भी है। इसके स्वर भी देखिए सेम वैसे ही हैं, रे गा धा कोमल है और मा तीव्र है। तो देखिए जैसा मैंने बोला कि रे धा आरो में नहीं लगेगा तो इसका जो आरो होगा वो नीसा गामा पनी सा होगा और अवरो एकदम संपूर्ण होगा, मतलब अवरों में सारे स्वर देखिए लग रहे हैं। अब मैं आपको राग मुल्तानी की जो विशेष स्वर संगति है वो गा के बताती हूँ।
नी सा म म रे सा। गा मा पा। नी सा ग मा पा। गा मा प नी ध प म ग म ग रे सा। गा म प गा म ध प म प म ग म ग रे सा।
तो जैसा कि आपने सुना, तो जब आपने सुना होगा तो आपने ध्यान दिया होगा कि हम गा को, कोमल गा को माँ के, मतलब तीव्र माँ के कर्ण से लेके आ रहे हैं। तो इसीलिए राग मुल्तानी के अंदर कोमल गंधार का जो स्वर लगाव है वो बहुत विशेष है। क्यों? क्योंकि राग मुल्तानी के अंदर कोमल गंधार जो है वो तीव्र माँ के कर्ण से आता है। इसका मतलब क्या है कि गंधार जो है वो चढ़ा हुआ है। और वहीं जब आप देखेंगे तोड़ी में, तोड़ी के अंदर क्या है, गंधार जो है वो अति कोमल है, मतलब उतरा हुआ है, वो रे के कर्ण से जो है आता है। तो ये चीज़ आपको एक थोड़े से डिफरेंसेस हैं तोड़ी और मुल्तानी के जो याद रखने हैं। अब देखिए राग मुल्तानी की जो विशेषता है उनमें से एक ये विशेषता है कि ये एक संधि प्रकाश राग है और ये परमेल प्रवेशक राग भी है। क्यों? क्योंकि ये Todi Thaat से पूर्वी थाट के रागों में प्रवेश करता है। क्यों? क्योंकि इसका समय कैसा है, दिन का अंतिम प्रहर, मतलब चौथा प्रहर है। इसी वजह से यह राग जो है एक परमेल प्रवेशक राग भी है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ये ध्यान देनी है कि राग मुल्तानी के अंदर ऋषभ जो है वो अल्प है। देखिए आरों में तो लग ही नहीं रहा है, ठीक है। अवरों में भी जब हम लगाते हैं तो हमें बहुत ध्यान से लगाना है और ज़्यादा उस पर न्यास नहीं करना है, ठीक है। अगर हम न्यास करेंगे तो वो कहीं ना कहीं उसमें गुजरी तोड़ी या तोड़ी की जो छाया है वो आने लगेगी। अब आप सोचेंगे कि राग मुल्तानी में फिर कौन से ऐसे स्वर हैं जिस पे न्यास किया जाए, तो देखिए राग मुल्तानी के अंदर जो न्यास के स्वर हैं वो है षडज, पंचम, निषाद। आप गंधार पे भी रुक सकते हैं, पर आपको ऐसा नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा रुकें। अगर आप बहुत ज़्यादा रुकेंगे तो वही सेम चीज़ है कि तोड़ी की छाया आएगी। पर देखिए तोड़ी जो है वो हमेशा सारे ग जाता है, है ना, पर मुल्तानी कैसे जाएगा, नीसा ग जाएगा। तो ये मेजर डिफरेंस है जो कहीं ना कहीं मुल्तानी को राग तोड़ी से डिफरेंशिएट करता है। तो I hope आपको समझ आया होगा। कोई राग अगर मिस हो गया है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताइए, मैं उसको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर लेके आऊँगी। So that's it for the video. Thank you so much for watching. I hope आपने मेरी बाकी वीडियोस जो हैं वो भी देखी हैं और वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होंगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपना फीडबैक जो है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन जो है उसको ऑन रखिए। Thank you.